बौधिक आतंकवाद यहां कक्षा में बच्चा जाता है तो गा से गाए नहीं पढ़ाया जाता गा से गधा पढ़ाया जाता है जब भगर सिंग राजगुरु और चंदर शेखर के बारे में दे आर नाट फ्रीडम फाइटर्स दे आर नाट क्रांतिकारी जो पढ़ाया जाता है यह एक्स्ट्रीमिस्ट है यह मिल्टिंथ है यह टेररिस्ट है उसके बाज जब देली निवर्स्टी में बच्चा आता है यह सब गह से गधा और यह सब पढ़के देली निवर्स्टी में आता है तो यहां एके रामा नुजन के BA Pass Course में 300 रमानाज में पढ़ाया जाता है रावन की छींक से सीता पैदा हुई रावन सीता का बाप था रावन ने गर्बधारन किया आठवे महीने में उसको घर से बाहर निकलने में शर्म आई जब आठवे महीने में जोर से छींक आई तो नाक से सीता मैया पैदा हुई ये दिली इनिवर्स्टी के BA Pass Course की बात कर रही हूं और आगे पढ़ाया जाता है लक्षमन और सीता के अनैतिक संबंद थे हनुमान एक कामुक वेक्ती थे जो लंका के शेयन कक्षों में रात को विच्छा करते थे और जब इन सब बातों के खिलाफ आवाज उठाई जाती है तो क्या कहा जाता है Attack on Freedom of Expression Hindu Fringe Hindu Extremist Elements लेकिन जिंदगी तो अपने दम पर ही जी जाती है दूसरों के कंधों पर तो जनाजे ही उठा करते हैं इसलिए ये चितना कोर्स में टियर था आज चेंज हो चुका है अंतमे मैं कहूंगी कि माक्सवादी जब विपक्ष में होते हैं तब इनकी विचारधारा का आंकलन मत कीजिए जब सत्ता में और पक्ष में आते हैं तब विचारधारा का आंकलन कीजिए पूछिये उस T.J. Thomas से उसका क्या कसूर था कि उसका दाहिना हाथ केरला में इसलिए कार दिया गया क्योंकि उसने एक प्रेश्म पूछ लिया था प्रॉफिट मुहम्मद के ऊपर उसकी पत्री ने कुछ वर्षों के बाद दस मार्च को क्यों आत्महत्या करली फांसी लगाकर क्योंकि न्यूमें क्रिश्चन कॉलिज ने उनको टर्मिनेट कर दिया था और घर में खाने के लाले पड़ गए थे पूछिये सरन मास्टर जी से कि उनकी दोनों टांगों को क्यों कार दिया गया था क्योंकि वो माक्सवादी परिवार में पैदा हुए अब राश्च्वाद की और अग्रसर हो रहे थे पूछो मास्टर जैकिशन से कि क्या उनका जुर्म था कि आठमी और नोवी कक्षा के बच्चों के सामने उनकी हत्या कर दी गई क्यों क्योंकि एक राश्च्वादी वेक्ती थे राश्च्वाद के पुरोधा थे इसलिए इसमार्क्सिस वें बेर इन उपोजिशन दे टॉक अब फीडम अप एक्स्प्रेशन लेकिन जब यह सत्ता में आते हैं वे कर्ब दे क्रश दे इलिमिनेट ओल आप राइट टू स्पीश की बात करते हैं यह राइट टू लाइफ ही खतम कर देते हैं इसलिए यह हमें ना समझाएं कि लिबर्टी क्या है और प्रोग्रेसिवनेस क्या है मैं यही कहूंगी कि यह जो समय है यह समय ऐसा है कि एक तरफ वो ताकते हैं जो देश विरोध में नारे लगा रहे हैं हिंदुस्तान की बर्बादी तक जंग रहेगी और दूसरी और वो राश भग ताकते हैं जो मेरे सामने बेठी हैं और जिनको कहते हैं न सवा लाग से एक लड़ा हूं तभी गोविन सिंग नाम कहला हूं यतने सशक्त हैं मजबूत हैं आगे बढ़ रहे हैं दूसरी और ये लोग हैं तो ना हम जुकेंगे ना रुकेंगे ना तूटेंगे क्योंकि जो पत्थर चोट लगकर तूट जाता है वह कंकर हो जाता है और जो पत्थर उस चोट को सह जाता है वह शंकर हो जाता है हम जहां खड़े होंगे जो हमारी सामर्थे होगी हम चार लोगों के बीच में होंगे हम स्टूर्स के बीच में होंगे प्रोफेसर्स के बीच में होंगे गाव में होंगे, शेहर में होंगे अपना अपना गिलहरी प्रयास जारी रखेंगे अपने साथियों को राष्टवाद के बारे में बताएंगे अपने साथियों को बताएंगे कि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता में देश विरोधी नारे नहीं आते हैं हमें कोई confusion नहीं होनी चाहिए इसलिए आज मैंने सूरे से बस जरा यूही कहा तक लड़ू आकाश की आराधना के चक्रों में मत पड़ो संग्राम यह घंगोर है कुछ मैं लड़ू कुछ तुम लड़ो जै